दोस्तों master class of share market इसकी सीरीज चल रही है और आज है इसका episode number 25। Friends, I hope कि आपको कैप्सूल के रूप में यहां पर जो मैं नॉलेज दे रहा हूं आपको शेयर बाजार में आपकी जर्नी शुरू करने में बिल्कुल मदद करेगा और आप किसी भी कंपनी को फिर उसके बाद आराम से आप उसकी एनालिसिस कर पाएंगे। तो आइए इस वीडियो में भी कुछ नया करते हैं और ताकि आपका वैल्यू एडिशन हो सके। दोस्तों यहां पर बात करेंगे financial analysis की, किस तरह से financial analysis किसी कंपनी की की जाती है और आज इसका है पार्ट नंबर फाइव। आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स बात होगी return on equity की, ROE आपने सुना होगा, कई सारे जो एनालिस्ट होते हैं वो इस पर बात करते हैं। जिस तरह से लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि आर ओ सी ई क्या होता है, उसी तरह से यहां पर एक और पैरामीटर है जिसके बारे में मैं बात करूंगा आज, return on equity की। तो दोस्तों देखिए, यहां पर जब हम बात करेंगे return on equity की तो यहां पे आपको दो फिगर लेने होंगे, दो फिगर से इसका कैलकुलेशन होगा, कौन कौन सा आइए जान लेते हैं। तो सबसे पहला जो फिगर है दोस्तों यहां पर होगा नेट प्रॉफिट का। नेट प्रॉफिट आप जानते हैं, एक तो होता है ऑपरेटिंग प्रॉफिट जिसके बारे में हम लोगों ने कल बात की थी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए आपने सौ रुपए का माल बेचा, ठीक है, अब माल को बनाने की लागत थी चालीस रुपए, माल को बनाने की लागत मतलब केवल वो जितने रुपए का बना, राइट, तो यहां पर आपकी ऑपरेटिंग प्रॉफिट हो गई साठ रुपए। अब माल को बेचने की लागत हो गई तीस रुपए, ठीक है, यानी कि कर्मचारी भी आप रखे हैं, ब्रांच वगैरह आपने खोल रखा है, सारा कुछ खर्चा वर्चा निकाल करके आपको बचता है इंटरेस्ट वगैरह, अगर मान लीजिए आपने लोन दिया हुआ है, सब इसमें तीस रुपए में शामिल हो जाएगा और डेप्रिसिएशन वगैरह लगा करके आपको बचेगा तीस रुपया, ठीक है। तो दोस्तों लास्ट में जो थर्टी रुपीज आपको बचा, ये हो जाता है net profit, right. Net profit शुद्ध लाभ जिसको बोलते हैं हम लोग, जिसके लिए कि आपका बिजनेसमैन जो है वो काम करता है, टैक्स वगैरह सब कुछ देने के बाद ये बच रहा है, ठीक है। दूसरा चीज यहां पे जो दूसरा फिगर है दोस्तों वो है share holders fund. Share holder fund कैसे निकालेंगे, टोटल एसेट्स ले लेंगे और टोटल लायबिलिटीज ले लेंगे, दोनों को करेंगे माइनस, तो आपका आ जाएगा शेयर होल्डर्स फंड, यानी कि शेयर होल्डर ने कितना पैसा, पैसा जो है कैपिटल के रूप में यहां पर दे करके कंपनी को रखा हुआ है, ये आ जाएगा। अब ये रहा इसका फॉर्मूला दोस्तों, नेट प्रॉफिट ले लिया आपने और उसको आप डिवाइड करेंगे शेयर होल्डर फंड से और फिर उसके बाद जो आपका रिजल्ट आएगा उसको आप यहां पर मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से, तो आपको मिलेगा return on equity, यानी यहां नेट प्रॉफिट आप जो कमा रहे हैं उसका संबंध आप देख रहे हैं शेयर होल्डर के फंड से, यानी कि शेयर होल्डर ने जो भी कैपिटल आपको दिया हुआ है बिजनेस को रन करने के लिए, उस कैपिटल को आपके यूज करने के बाद आप कितना नेट प्रॉफिट, कितना पैसा कमा करके शेयर होल्डर को दे रहे हैं, तो वो चीज यहाँ पर के निकल करके सामने आती है। देखिए हाई ROE अगर है तो ये दिखाता है कि कंपनी किस तरह से कैपिटलाइज कर रही है इसकी इक्विटी पर, यानी कि इक्विटी क्या है, शेयर होल्डर का पैसा। शेयर होल्डर के पैसे को प्रयोग करके कंपनी किस तरह से रिटर्न जनरेट कर रही है। इसके पहले आरओसी में क्या था, आरओसीई में जो है पूरा का पूरा कैपिटल था, share holder funds plus long term capital दोनों का यहाँ पे था और उसका संबंध ऑपरेटिंग प्रॉफिट से केवल होता है। अब दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि यहाँ पर ROE में नेट प्रॉफिट लिया जाता है और साथ ही साथ उसका कंपैरिजन जो है वो कंपनी के इक्विटी से यानी कि शेयर होल्डर्स के फंड से किया जाता है। अब उसके बाद आपको ये अंदाज तो लग ही गया होगा कि जितना ज़्यादा नेट प्रॉफिट हो उतना ही अच्छा रहेगा और ROE उससे जो है इंपैक्टेड होगी और ज़्यादा से ज़्यादा आ जाएगी। दोस्तों यहाँ पर मैं आ गया हूँ स्क्रीनर पर और स्क्रीनर पर मैंने खोल रखा है सन फार्मा। आप देखिए इसकी ROE क्या है, 16.7%, यानी कि return on equity जितना पैसा लगा हुआ है उस पर 16.7% जनरेट करके कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को दे रही है। अब दोस्तों स्क्रीनर पर मैंने खोल रखा है अल्ट्राटेक सीमेंट, काफी दिग्गज और बड़ी कंपनी है, 12.2% का यहाँ पे ROE जो है जनरेट करके कंपनी दे रही है। फिलहाल प्राइवेट सेक्टर का एक दिग्गज bank Kotak Mahindra bank, Kotak Mahindra bank 15% का ROE अपने निवेशकों को यानी कि शेयर होल्डर्स को जनरेट करके दे रही है। अब दोस्तों एक मुश्किल में फंसा हुआ बैंक यस बैंक, यहां केवल 3.18%, क्योंकि यहां पे समस्या है तो 3.18% की ROE कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को दे पा रही है। दोस्तों आईटीसी की बात करें, एफएमसीजी की दिग्गज कंपनी, ROE देखिए 28.4%, यहां पे ROE आपको जबरदस्त कंपनी देते हुए नजर आ रही है। दोस्तों नए जमाने की कंपनी, अभी हाल ही में कंपनी जो है लिस्ट हुई, हाल ही में कहने का मतलब 2 साल तो कम से कम हो ही गए होंगे। कंपनी ROE के फ्रंट पर काम करते हुए नजर आ रही है, अभी प्रॉफिटेबल जस्ट हुई है, थोड़ी सी बहुत प्रॉफिट है कंपनी के पास, तो यहां पे आपको वो साफ नजर आएगा 1.12% ओनली ROE फ्रॉम जोमेटो। तो दोस्तों इस वीडियो में आपने देखा कि किस तरह से ROE कैलकुलेट की जाती है और मैंने कुछ दिग्गज कंपनी, बड़ी लार्ज कैप कंपनियों को आपके सामने रखा और साथ ही साथ एक, अ, ट्रबल कंपनी जो कि यस बैंक है उसको भी रखा और साथ ही साथ नई कंपनी जोमैटो को भी रखा, ताकि आपको एक फ्लेवर मिल सके कि ROE किस तरह से इंपैक्ट करती है, परफॉर्मेंस से किस तरह से लिंक है। बड़ी कंपनियां जो है वो आराम से ROE जनरेट करने में सफल हो जा रही हैं। जो कंपनी, अ, अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है, किसी स्कैंडल में फंसी, उसके बाद देखिए उसकी हालत क्या हुई। और जो कंपनी अभी हाल ही की लिस्टेड है और अभी हाल ही में प्रॉफिटेबल हुई है, तो आप समझ सकते हैं कि उसका नेट प्रॉफिट वगैरह कम होगा और इक्विटी बेस ज़्यादा होने की वजह से वहां पे ROE आपको कम नजर आएगा। तो कुल मिलाकर के आपको ये देखना है कि हाई ROE वाली कंपनी होनी चाहिए, लेकिन केवल ROE ही नहीं देखना है। जैसा कि मैंने बार-बार कहता हूं, अलग-अलग वीडियो में मैंने अलग-अलग चीज़ बताया, जैसे कि लास्ट वीडियो में आरओसी पर बात, सी पर बात हुई थी, सभी कुछ आपको देखना पड़ता है। दोस्तों अगर आप अभी तक इस वीडियो को देख रहे हैं तो thank you so much for watching this video. Channel पर अगर आप नए हैं तो प्लीज SUBSCRIBE करें, वीडियो को LIKE करते हुए जाएं और शेयर बिल्कुल करें ताकि लोगों को ROE के बारे में पता चले और वो जब भी डिसीजन ले तो इस पर भी ध्यान दें। फ्रेंड्स, कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लग रहा है और किस तरह से इसको और इंप्रूव किया जा सकता है। Thank you so much friends.